What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar Army. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। सबसे पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि ये जो वॉइस अभी आप लोग सुन रहे हैं, ये वॉइस आप लोगों को कैसी लग रही है? मतलब नॉर्मल लग रही है पहले जैसी या थोड़ी डिफरेंट लग रही है? इसमें कोई चेंज आप लोगों को नजर आ रहा है आज जो फिलहाल अभी मैं बोल रहा हूँ? क्योंकि ये जो फिलहाल वीडियो में रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये नए माइक के साथ में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इसमें आप लोगों को कैसी वॉइस आ रही है ये आप लोगों को बेसिकली बताना है कि आप लोगों को एक्सपीरियंस कैसा लग रहा है, पहले वाला बेटर था या फिर ये ज़्यादा बेटर लग रहा है। क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं कि आप लोग गेन को बढ़ा सकते हैं, गेन को कम कर सकते हैं, आप लोग एक साइड से बोले, दूसरी साइड से बोले, या फिर एक सिंगल यूनिडायरेक्शनल इसको रख सकते हैं। तो कई सारे ऑप्शन है इसमें। तो जो भी आप लोगों को कंफर्टेबल लगेगा सुनने में, तो मैं बेसिकली वो एक पर्टिकुलर वॉइस जो है वो आइडेंटिफाई करना चाह रहा हूँ। तो आप लोगों को कैसा लग रहा है जो फिलहाल अब प्रेजेंट टाइम पे मैं बोल रहा हूँ, पहले के कंपेयर में बेटर है या फिर पहले से खराब है या फिर ठीक ठाक है, मतलब क्या एक्सपीरियंस आप लोग इसको अपना शेयर करना चाहेंगे, तो इसके बारे में आप लोग बताइएगा, ठीक है। लेक्चर सुनिए अच्छे से, उसके बाद में आप लोग अपना बेसिकली सजेशन दीजिएगा। सजेशन क्या एक तरीके से आप लोग बताइएगा कि हाँ आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो बात की जा रही है, ये सबसे पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट कोटेशन के बारे में। कोटेशन क्या बेसिकली काफी अच्छा लगा मुझे यहाँ पर जो इनके द्वारा शेयर किए गए। बोला जा रहा है कि आज की डेट में अगर जो हम लोग लर्न करते हैं, जो भी हम लोग सीखते हैं, जो हम लोग पढ़ते हैं, वो हम लोग को नॉर्मली 10% सिखाता है, जो हम लोग सुनते हैं वो 20% सिखाता है, जो नॉर्मली आप लोग जो चीजों को देखते हैं तो वो आप लोगों को थोड़ा और ज्यादा सिखाता है, लगभग 30%। जो सुनते और देखते दोनों चीजें हैं, जैसे कि आप लोग वीडियो कई सारे बच्चे क्या करते हैं अपने पॉकेट में डाल लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद में फिर नॉर्मल तरीके से अगर आप लोग देखेगा तो पॉकेट में डालने के बाद में उसको एक तरीके से देख नहीं पाते, बस सुन पाते हैं। तो अगर सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, उससे आप लोगों के जो एक तरीके से दो सेंसेस और काम कर रहे हैं, तो आप लोग और अच्छे से उसको चीजों को याद रख पाओगे। तो ये कोशिश थोड़ा जरूर क्या कीजिए। इसी के साथ में 70% चीजें याद रहती है डिस्कस करने से, और कोई चीज अगर आप लोग पर्सनली एक्सपीरियंस कर लेते हैं तो वो ऐसी 80% हो जाती है। 95% अगर आप लोग किसी को पढ़ाते हैं, मैं बोलता नहीं हूं कि आप लोगों को जब भी टाइम मिले किसी को जरूर पढ़ाइए, अगर कोई चीज आप लोग किसी को एक बार पढ़ा देंगे तो 95% वो चीजें आप लोगों को याद रह जाएगी, आप लोग उसको कभी भूलेंगे नहीं। क्योंकि जिस टाइम पर आप लोग पढ़ा रहे होते हो, आप लोगों का जो माइंड है वो बिल्कुल इतना फिक्स रहता है, आप लोगों को ये लगता है कि यार कहीं गलत ना हो जाए, आप लोगों को ये लगता है कि हर एक बच्चे की समझ में आना चाहिए, आप लोगों को ये लगता है कितने ईजी तरीके से मैं इसको सामने वाले को समझा सकता हूं। तो ये कई सारी चीजें आप लोगों के माइंड में चल रही होती हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि पूरा फोकस आप लोगों का टॉपिक के ऊपर रहता है, आप लोगों का जरा सा भी इधर उधर ध्यान नहीं जाता है। ऊपर से सब पढ़ाते टाइम इंसान लिख रहा होता है, पढ़ाते टाइम इंसान देख रहा होता है, अपनी खुद की वॉइस को भी इंसान सुन रहा होता है। तो इस तरीके से बोल रहा है, देख रहा है, सुन रहा है, तो कई सारे बॉडी के पार्ट इसमें इन्वॉल्व आप लोगों को देखने को मिलेंगे, कई सारे सेंसेस इन्वॉल्व नजर आएंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पर लंबे समय तक आप लोग चीजें याद रख पाओगे। इवन अगर किसी को आप लोग पढ़ा नहीं सकते, कोई आसपास में नहीं है, तो क्या करो, अपना दीवार के सामने खड़े हो जाओ और दीवार को पढ़ा दो, ठीक है। दीवार के सामने खड़े हो जाओ, दीवार को पढ़ा दो, या फिर किसी पेड़ के सामने जाके खड़े हो, किसी पेड़ को पढ़ा दो, ठीक है। भले ही वो आप लोगों की चीजें सुन सुनकर पेड़ जो है वो सूख जाए <laughs> कि आप लोग उसको पढ़ाए जा रहे हो कि हाँ ये फंडामेंटल राइट होता है, ये डीपीएसपी होता है, अच्छा ये करंट अफेयर है, ये हिस्ट्री है, पता चला पेड़ जो है सूख गया, पर लेकिन आप लोगों का रिविजन हो जाएगा अच्छे से, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि बहुत सारी चीजें आप लोग जो हैं वो याद रख पाएंगे, ये बेसिकली मैं यहाँ पर बोलना चाह रहा हूँ, ओके। तो इसको आप लोग थोड़ा सा कोशिश कीजिए कि जो भी आप लोग लाइफ में सीखते हो किसी को जरूर पढ़ाइए, ठीक है। आइए अब आज का लेक्चर स्टार्ट करेंगे। काफी प्यारा और इंटरेस्टिंग ये लेक्चर रहने वाला है। काफी कुछ आप लोग नया सीख कर जाओगे यहाँ से। आप लोगों को बस एक छोटा सा काम करना है कि ये लेक्चर आप लोगों को टकटकी लगाकर देखना है। तो सबसे पहले एक बार नजर डाल लेते हैं कि क्या क्या आज हम लोग इस लेक्चर के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, और एक ओवरव्यू बोल सकते हैं आप लोग इसको। बस ये ओवरव्यू ऐसा रहेगा कि आप लोगों को क्वेश्चन की फॉर्म में रहेगा, ठीक है। अभी रिसेंटली आप लोगों ने कई बार सुना सेक्शन 66A के बारे में। तो सेक्शन 66A जो है ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के तहत यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है। अभी कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा ये बोला गया है कि जो राज्य हैं और जो यूनियन टेरिटरी हैं उनको ये सेक्शन जो है वो यूज नहीं करना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का एक केस था, वो केस कौन सा था जिसके तहत इस सेक्शन को यूज करने से मना कर दिया गया था और बोला गया था कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, फंडामेंटल राइट के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट डालता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को यहां पर बताना है। इसी के साथ में बात की जा रही है प्रसाद के बारे में, जो नॉर्मली आप लोग जाते हैं ना, जैसे कि प्रसाद जब मिलता है जब कहीं आप लोग मंदिर वगैरह में जाते हैं, तो उसी स्कीम का नाम दिया गया एक पर्टिकुलर जो प्रसाद, इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है। ये स्कीम जो है वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आती है ये भी आप लोगों को बताना है। अब रिसेंटली ये न्यूज में है। देखिए अब आप लोगों से अगर प्रसाद स्कीम के बारे में क्वेश्चन पूछ लेगा तो आप लोग ये तो बोलोगे नहीं यार ये तो 2014 का क्वेश्चन पूछ लिया 2021 में। तो इस तरीके से कोई चीज जो न्यूज में रहती है रेगुलरली तो उससे क्वेश्चन आप लोगों के बन जाते हैं। तो इस तरीके से ये फायदा होता है रेगुलर आप लोगों का चीजों को सुनने का, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है याद रखना। अभी हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में वाराणसी में गए, जहां से वो खुद जीत कर आते हैं। उसमें उनके द्वारा इंटरनेशनल कोऑपरेशन एंड जो कन्वेंशन सेंटर है वो यहां पर अभी इनके द्वारा इनोग्रेट किया गया। इसका नाम क्या रखा गया है, नाम थोड़ा इंटरेस्टिंग सा है, देखने को मिलेगा आप लोगों को। और इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह बतानी है आप लोगों को कि कौन सी कंट्री की हेल्प से ये बनाया गया है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर बात करें इंडिया के द्वारा अभी यहां पर गिफ्ट की गई है जो रिमेन अवशेष बचे रहते हैं किसी पर्टिकुलर पर्सन की बॉडी के, तो 17th century की क्वीन कैटवन को इसके यहां पर किस पर्टिकुलर कंट्री को इसके अवशेष दिए गए, हमारी कंट्री के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो कि एस जयशंकर साहब के द्वारा। अभी बात करें एक पर्टिकुलर लेक के बारे में बात करेंगे। ये जो लेक है न्यूज में, ये लेक केरला की सबसे बड़ी लेक है और इंडिया की लॉन्गेस्ट लेक है। इस लेक का नाम आप लोगों को बताना है। ये वही लेक है जिसमें आप लोगों को स्नेक बोट देखने को मिलती है। इसके चलते इसका नाम भी कुछ और भी है, एक और यहां पर और कुछ और भी पुकारा जाता है। दो अलग अलग नाम आप लोगों को देखने को मिलेंगे। हमारी कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर है उनके नाम पर भी इसका नाम है, तो बताइए वो क्या नाम है।
इंडिया के अंदर, अपने देश के अंदर बात करें तो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर सिल्क है हम लोग। कौन सी कंट्री के बाद में सबसे ज्यादा सिल्क कौन सी कंट्री के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। डिस्कशन देखिए कुछ ऐसा रहने वाला है, आप लोग जो सीखोगे वो कुछ इस तरीके से आप लोगों को फायदा पहुंचाएगा। आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं प्रीलिम्स के अंदर, इंटरव्यू के अंदर, आप लोग आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं, इसी के साथ में किसी के साथ में डिबेट और डिस्कशन में यूज कर सकते हैं। तो काफी कुछ आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। सबसे पहले जो हम लोग यहां पर बात करेंगे वो करेंगे शॉर्ट न्यूज के बारे में, फिर डिटेल में न्यूज होगी। तो इस तरीके से लेक्चर जो है वो आगे प्रोग्रेस करने वाला है। सबसे पहले शॉर्ट न्यूज के ऊपर नजर डालते हैं, एक एक कर कर यहां पर देखते हैं क्या क्या बात की जा रही है कौन कौन सी न्यूज के अंदर में। पहली जो न्यूज आप लोगों के सामने निकल कर आ रही है ये न्यूज है बेसिकली सेक्शन 66A के बारे में। 66A जो सेक्शन है ये हमारी कंट्री में काफी ज्यादा अभी रिसेंटली न्यूज में है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। पहले तो ये क्वेश्चन बन जाएगा कि इसका यूज क्या है। तो यूज जो बेसिकली होता है, अगर कोई पर्टिकुलर, जैसे कि आज के डेट में कोई चीफ मिनिस्टर है उसके खिलाफ आप लोगों ने कुछ बोल दिया सोशल मीडिया पर जाकर, तो आप लोगों को डायरेक्ट अरेस्ट किया जा सकता है इस सेक्शन का यूज करके। तो इसका मतलब यह है कि ये यहां पर कहीं ना कहीं जो हमारी कंट्री में जो लोगों के फंडामेंटल राइट है उसका हनन कर रहा है। तो इसके चलते अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक डिसीजन दिया गया था 2015 में, उसमें जब डिसीजन दिया गया तो उसके चलते उन्होंने सेक्शन 66A को यह बोला कि इसको IT act से हटा दो क्योंकि ये फंडामेंटल राइट का हनन कर रहा है। पार्ट थर्ड के अंदर जब आप लोग जाएंगे आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 के अंदर, तो फंडामेंटल राइट आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो आर्टिकल 19 जो होता है बेसिकली वहां पर फ्रीडम के बारे में बात की जाती है। तो right to freedom of speech के बारे में अगर बात करें तो आप लोगों को यहां पर उसका हनन आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके चलते आर्टिकल 19 का जो सेक्शन 2 है उसमें बोला जाता है कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन आप लोग लगा सकते हैं, वो सही है अपनी जगह पर, लेकिन किसी पर्टिकुलर पर्सनैलिटी के ऊपर कमेंट कर देना और उसको जेल में डाल देना तो ये कितने हद तक सही है, तो इसको थोड़ा सा हम लोगों को देखकर चलना पड़ेगा। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का जो है उसके हिसाब से यहां पर कुछ चीजें चेंज की गई। तो इसके चलते यहां पर अभी ये सुप्रीम कोर्ट में जब जो ये केस पहुंचा तो एक पर्टिकुलर केस है, इसको बोलते हैं यहां पर Shreya Singhal versus Union of India का केस। उसमें 2015 में ये बोल दिया गया था कि यार ये आप लोगों को यूज नहीं करना है। अब मैं डिस्कस कर रहा हूं आप लोगों से ये 2021 में, यानी कि 6 साल बाद जब सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया था कि ऐसा नहीं होना है, आज के दिन भी इसको यूज किया जा रहा है। तो काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी में ये आ गया। तो यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने एक तरीके से लताड़ लगाई यहां पर जो स्टेट है यूनियन टेरिटरी है कि क्या गंदी हरकतें कर रहे हो यार, ये इसको बंद करो। इसी के साथ में फिर होम मिनिस्ट्री की आगे खुली, होम मिनिस्ट्री ने स्टेट और यूनियन टेरिटरी को बोला कि जिसके खिलाफ भी आप लोगों ने केस दर्ज कर रखा है इस पर्टिकुलर एक्ट के तहत, वो सब इंसान को आप लोगों को छोड़ देना है और आगे से कोई भी केस जो है वो यहां पर इस सेक्शन के तहत आप लोगों को रजिस्टर नहीं करना है। तो ये काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल इशू अभी रिसेंटली यहां पर बन गया था। आगे चलते हैं, यहां पर जो नेक्स्ट न्यूज है ये अपनी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जी से निकल कर आ रही है और बात की जा रही है वाराणसी के बारे में। वाराणसी जो है उत्तर प्रदेश के अंदर एक काफी इंपॉर्टेंट सिटी मानी जाती है रिलीजियस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और नॉर्मली अगर आप लोग देखिएगा तो काफी ज्यादा न्यूज में भी रहती है। रिसेंटली अभी यहाँ पर काफी सारे डेवलपमेंट के काम किए जा रहे हैं वाराणसी के अंदर, तो उसकी वजह से भी न्यूज में रहती है। पुराने ढांचे को तोड़कर नए नए ढांचे नए नए ढांचे वहां पर बनाए जा रहे हैं। तो कंट्रोवर्सी ये हो गई थी कि बहुत सारे पुराने जो टेम्पल्स वगैरह हैं उनको भी बेसिकली तोड़ा गया, कई सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिली रीडेवलपमेंट के नाम पर, तो कंट्रोवर्सी में ये सिटी आ गई थी। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा कई सारे प्रोजेक्ट यहाँ पर अभी रिसेंटली इनोग्रेट किए गए, जैसे कि अभी बात करें तो इनके द्वारा डेवलपमेंट किया गया वाराणसी के अंदर यहाँ पर प्रसाद स्कीम के तहत, जैसे कि फेज सेकंड इंप्लीमेंट किया गया, क्रूज बोट की स्टार्ट की गई 80 घाट जो कि काफी फेमस है, इससे राजघाट तक का प्रोजेक्ट जो है यहाँ पर basically development of the river cruise जो वाराणसी के अंदर चलेगा ये प्रसाद स्कीम के तहत। तो कहने का मतलब सीधे सीधे यहाँ पर ये कि ये जो स्कीम चलाई जा रही है इसका फायदा क्या होता है, अगर कोई भी ऐसी स्कीम कहीं पर आप लोग चलाते हो तो लोग जो है दूर दूर से देखने के लिए आते हैं कि हाँ यार ऐसा कुछ हो रहा है वहां पर, इस तरीके से आप लोग चीजों को एंजॉय कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि वहां पर टूरिज्म बढ़ेगा, टूरिज्म बढ़ेगा तो जो लोकल एरिया के लोग हैं उनको जॉब मिलेगी, उनको जॉब मिलेगी, वहां की उस पर्टिकुलर एरिया की इकोनॉमी बढ़ेगी, तो सारी चीजें आप लोगों को पैटर्न में देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। नेशनल मिशन ऑन पिलग्रिमेज और जो रिजुविनेशन है उसी के साथ में बात करें तो स्पिरिचुअल जो हेरिटेज है, आर्ग्यूमेंटेशन ड्राइव, ये है प्रसाद स्कीम का नाम। अब आप लोग बोलेंगे ये कैसा नाम रखा गया, तो नाम बेसिकली इस तरीके से रखा जाता है ताकि काफी सारी चीजें आप लोगों को इसके अंदर इंक्लूड होती ही नजर आए। तो यहाँ पर इन्होंने मैक्सिमम सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूड कर दी है, यानी कि जैसे यहाँ पर जो वर्ड यूज किया गया पिलग्रिमेज, यानी कि तीर्थ यात्री यूज कर लिया गया, रिजुविनेशन एक तरीके से बोल सकते हैं कायाकल्प करना, ठीक है, स्पिरिचुअल यानी कि आध्यात्मिक तरीके से, तो इस हेरिटेज हो गई हमारी कंट्री की, तो इस तरीके से सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूड कर ली। इंपॉर्टेंट बात यह कि ये जो स्कीम है ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या होती है? वो स्कीम जिसमें सारा पैसा जो है वो सेंटर देता है, स्टेट से कुछ भी नहीं लेता है। सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है जिसमें स्टेट भी पैसा देता है। तो यहाँ पर सारा पैसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास से आएगा और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा ये स्कीम लॉन्च की गई थी 2014 में, जिसको अभी यहाँ पर यूज कर रहे हैं हम लोग। ऑब्जेक्टिव ये रहता है कि किसी पर्टिकुलर लोकेशन, जैसे मान लीजिए ताजमहल के बारे में बात की जाए, मान लीजिए आप लोग यहां पर नॉर्मली अगर आप लोग बात करें लाल किले के बारे में, तो उस पर्टिकुलर जो एरिया को प्रॉपर एक डेवलपमेंट वहां पर होना चाहिए, ठीक है, प्रॉपर तरीके से, ताकि उसको एक तरीके से एक रिलीजियस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंस उसके है ही है, पर लेकिन वो एक तरीके से टूरिस्ट डेस्टिनेशन बन जाए, हर एक धर्म के लोग भी वहां पर आ सके, ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जा सके। तो एक तरीके से हेरिटेज डेस्टिनेशन की तरीके से भी उसको डेवलप किया जाता है। तो development of Varanasi under Prasad scheme जो है फेज 2 के तहत ही अप्रूवल किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ जो टूरिज्म के द्वारा, तो उसी को आगे बढ़ाया जा रहा है। इसके चलते 44.69 करोड़ रुपए दिए गए थे 2018 में, तो जिसके चलते उस प्रोजेक्ट को और आगे बढ़ाया गया। अभी जब हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो यहां पर विजिट करने गए, आप लोग के माइंड में ये आ रहा होगा कि अभी क्यों विजिट करने चले गए, ऐसा क्या हो गया? ऐसा कुछ नहीं हुआ है। बेसिकली अभी 2022 में इलेक्शन आने वाले हैं, तो सारी पॉलिटिकल पार्टी उधर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कांग्रेस है इधर या फिर दूसरी एसपी वगैरह, सब अपना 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 बेसिकली जो उसमें लगे हैं तामझाम में, क्योंकि इलेक्शन के लिए तैयारी बेसिकली स्टार्ट हो चुकी है। और उत्तर प्रदेश के अंदर लोकसभा की कितनी सीटें हैं पता है ना आप लोगों को, 80 सीटें हैं। तो समझ सकते हैं आप लोग यहाँ पर एक तरीके से 550 सीटों में से लगभग एक चौथाई सीट जो है अगर मोटे मोटे तौर पर मार के चलें या 1/5 सीट आप लोग बोलो ठीक है। तो एक तरीके से यहाँ पर ये बैठ जाते हैं, तो 1/5 के लगभग आप लोग सीटें बोल सकते हैं, क्योंकि अकेले उत्तर प्रदेश से निकल कर आती है मोटे मोटे तौर पर बोलो तो। जरूरी है कि यहाँ पर इसको बेसिकली सीरियस लिया जाए राज्य को, ठीक है, इसकी वजह से न्यूज में है। आगे बात करें, ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज है, ये भी बेसिकली अभी रिसेंटली इसी तरीके के डेवलपमेंट से रिलेटेड है और ये भी वाराणसी के बारे में ही बात की जा रही है। इनके द्वारा जो हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, अभी यहाँ पर international cooperation convention centre, international cooperation convention centre जो है ये अभी यहां पर इनोग्रेट किया गया, जिसका नाम रखा गया रुद्राक्ष। रुद्राक्ष आप लोगों ने देखा, रुद्राक्ष की माला जो होती है तो उसी के नाम पर यहां पर इसका नाम रखा जा रहा है। तो रुद्राक्ष आप लोग याद रखिएगा कहां पर ये इनोग्रेट किया गया, वाराणसी में। पर इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है न्यूज कि किसकी हेल्प से ये इनोग्रेट किया गया है, तो जापान की हेल्प से हमारी कंट्री में इनोग्रेट किया गया है। तो इसके चलते यहां पर चीजों को आगे लेकर हम लोग चल रहे हैं। बाकी जो प्रोजेक्ट है वो आखिर क्या यहां पर करेगा, तो ये कई सारे फायदे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जैसे कि कॉन्फ्रेंस हो रही है यहां पर इंटरनेशनल लेवल की, बड़ी बड़ी सी G20 conference हो गई, इस तरीके की ना बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है, एग्जीबिशन हो रहा है, कुछ चीजें दिखानी है, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कई सारे प्रगति मैदान में एग्जीबिशन लगते हैं, बुक फेयर हो गया, और भी कई सारी चीजें देखने को मिलेगी। म्यूजिक का कोई कॉन्सर्ट हो रहा है, ठीक है, जैसे कई सारे बड़े बड़े गायक हैं वो आ जाते हैं तो वो अपना एक तरीके से गाना सुनाते हैं, ठीक है, लोगों का मनोरंजन करते हैं। या फिर कोई ऐसा इवेंट हो रहा है दूसरे तरीके का, तो एक तरीके से आर्ट, कल्चर और म्यूजिक के पॉइंट से चीजों को अच्छे से दिखाने की कोशिश की जा रही है। इससे काफी लार्ज स्केल पर चीजें जो है वाराणसी के अंदर आप लोगों को बढ़ती नजर आएगी। 108 के करीब रुद्राक्ष जो है वो इंस्टॉल किए गए हैं इस पर्टिकुलर जो सेंटर की रूफ के ऊपर, ठीक है। इसको जो शेप दी गई यहाँ पर वो शिवलिंगा के जैसी शेप दी गई, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और इसके ऊपर 108 के करीब रुद्राक्ष को भी वहां पर उसमें बेसिकली पिरोया गया है। तो इस तरीके से ये काफी इंपॉर्टेंट एक थोड़ा सा कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप लोगों से स्टेटमेंट देकर पूछ लेगा कि यहां पर अभी रिसेंटली जो रुद्राक्ष करके ये जो यहां पर अभी international cooperation and convention centre बनाया गया है उसकी शेप कैसी है, ठीक है। तो आप लोगों को स्टेटमेंट में बोलेगा कि वो एक तरीके से ऐसी शेप का है या फिर कुछ और बोल देगा। तो कल्चर में पुराने टाइम में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो जब पूछे जा चुके हैं तो अभी पूछने में थोड़ी ना कुछ उसको दिक्कत होगी, पेट में दर्द होगा कि नहीं अब की बार नहीं पूछता हूं, क्वेश्चन पूछ चुका हूं, नहीं, आप लोगों से अभी नया इनोग्रेट किया गया तो क्वेश्चन आराम से पूछ सकता है सामने वाला इंसान, तो आप लोगों को इसके लिए तैयार रहना चाहिए। और ऊपर से कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर साहब की, तो इसलिए भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से चीजें आप लोगों को न्यूज में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट न्यूज इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, यहां पर जो बात की जा रही है ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज है बेसिकली अभी जो निकल कर आ रही है उत्तराखंड की साइड से। देखिए अगर कोई राज्य के बारे में बात करी ना, अभी उत्तर प्रदेश के बारे में बात करी तो यहां पर प्राइम मिनिस्टर थे, तो उत्तर प्रदेश के लिए तो न्यूज इंपॉर्टेंट इसलिए हो गई क्योंकि उत्तर प्रदेश की न्यूज थी। अब यहां पर इंटरनेशनल लेवल के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो गई क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा ये स्टेप उठाए गए हैं। तो इस तरीके से अगर राज्य की तैयारी कर रहे हैं तो एक तरीके से स्टेट पीसीएस के लिए भी आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट यहां पर यह हो जाता है, ठीक है। तो उस तरीके से इसको आप लोग देख सकते हैं। आगे चलते हैं, यहां पर नेक्स्ट जो बात की जा रही है ये बात की जा रही है सतलुज, जो सतलुज जल विद्युत निगम है, जो आप लोगों ने लिखा है कि SSJVN, तो SJVN जो है यहां पर ये सतलुज जल विद्युत निगम आप लोगों को देखने को मिलेगा।
ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर आप लोगों को नजर आता है। तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर ये है यहाँ पर बेसिकली। तो इसके बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर इनके द्वारा अभी कंप्लीट किया जा रहा है जो भी इससे रिलेटेड जो वर्क था बेसिकली, यहाँ पर नेटवार जो मोरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है तो इसको कंप्लीट किया जा रहा है। तो इसके चलते फायदा क्या देखने को मिलेगा, हम लोग लगभग 265 के करीब मिलियन यूनिट इलेक्ट्रिसिटी यहां से जनरेट कर पाएंगे। अच्छा फायदा क्या रहता है, देखिए पानी आता है, टर्बाइन पर गिरता है, टर्बाइन घूमते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो इस प्रोसीजर में कहीं पर भी आप लोगों को कोयले का यूज तो नहीं हो रहा है, कहीं पर कोई ऐसा तो नहीं हो रहा है कि इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचा रहा है। तो जैसे सोलर एनर्जी हो गई, विंड एनर्जी हो गई या फिर वाटर एनर्जी हो गई, तो ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली एनर्जी की कैटेगरी में मानी जाती है। तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये। तो 265 के करीब मिलियन यूनिट जो है यहाँ पर अभी इनके द्वारा बनाई जाएगी एवरी ईयर, और 12% जो है वो फ्री प्रोवाइड कराई जाएगी रॉयल्टी के तौर पर उत्तराखंड के, क्योंकि उत्तराखंड के अंदर ये प्रोजेक्ट है। यानी कि आप लोग ऐसे बोल सकते हैं जैसे कि मान लीजिए आप लोगों ने कोई दवाई बनाई, ठीक है, आप लोगों ने वो दवाई जो है वो मार्केट में बेचनी है ले जाकर, तो कम से कम आप लोग जो है आप लोगों को वो दवाई जो है मान लीजिए गवर्नमेंट को बेच दिया आप लोगों ने एक तरीके से, ठीक है, कि हाँ अब ये दवाई का जो है आगे प्रचार प्रसार आप लोगों को करना है, आप ही इसको रखो। पर लेकिन उसमें ये रहेगा कि आपको अगर कभी दवाई चाहिए, आपके मम्मी पापा को दवाई चाहिए, आपके भाई बहन को कभी दवाई चाहिए, घर के परिवार के सदस्य को दवाई चाहिए, उनको दवाई फ्री में मिलेगी, क्योंकि आप लोगों के द्वारा ये दवाई बनाई गई है। तो एक तरीके से ऐसा बोल सकते हैं, हालांकि उदाहरण जो है थोड़ा सा सेट नहीं बैठ रहा है, पर फिर भी एक तरीके से अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ से देखिएगा कि कोई ऐसी चीज जो कि आप लोगों के पास में आप लोगों ने दे दी कि हाँ पूरा देश उसको यूज कर सकता है, तो आपकी अलग से उसमें रॉयल्टी रहेगी कि हाँ आपकी जमीन पर है, आपके एरिया में पानी यूज किया जा रहा है, तो उस तरीके से अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ठीक है। आगे अगर बात करें यहां पर बेसिकली अगर बात की जाए तो सतलुज जो यहां पर विद्युत, सतलुज जल विद्युत निगम जो लिमिटेड है उसके बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो यहां पर ये बेसिकली चीजों को इस तरीके से लेकर चला जा रहा है कि आगे आने वाले टाइम में 2040 तक का इनका टारगेट ये है कि 25,000 जो मेगावाट के करीब यहां पर ये चीजों को जनरेट करे। तो प्रोजेक्ट जो है अभी यहां पर कंप्लीट किया जाएगा बेसिकली 2022 तक का, अभी कुछ चीजें बची हुई हैं तो उसी को आगे लेकर यहां पर चला जा रहा है। अरे हाँ, एक छोटी सी इंपॉर्टेंट बात और यहाँ पर, अगर आप लोगों को पता हो इसको पहले जैसे अभी इसको बोलते हैं ना कि सतलुज जल विद्युत निगम, पहले आप लोगों को पता है इसको किस नाम से पुकारा जाता था? बड़ा ही डिफरेंट सा नाम है इसका, ये था नेतपा झाकरी पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड के नाम से जाना जाता था, फिर इसका नाम चेंज कर दिया गया सतलुज रिवर के नाम पर, ठीक है। तो ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है जो कि आप लोग याद रख सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट News की ओर। आप लोगों ने कई बार सुना होगा गांव में कोई बीमारी हो जाती है, गिलोय ले लेना, गिलोय की जो बेल है उसको बेसिकली उसको रस निकाल कर या फिर पकाकर उसको पी लेना, किस बीमारी के लिए यूज किया जाता है लोकल एरिया में, आप लोगों ने इसके बारे में सुना है? चिकनगुनिया के टाइम पर सुना है आप लोगों ने इसके बारे में कुछ? तो ये उसी के बारे में बात कर रहे हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है उसके द्वारा यहां पर ये बातें बोली गई है।
कि जो गिलोय है वो लीवर को डैमेज करता है, ठीक है। गिलोय जो है वो यहां पर basically giloy to liver damage, ठीक है, तो इसके लीवर डैमेज के साथ में इसको लिंक बताया गया है, जबकि ये काफी लार्ज स्केल पर हमारी कंट्री में यूज किया जाता है। यहाँ पर ये इसका एक फल भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, रेडिश जो कलर उसमें से निकलता है इस तरीके से, और हार्ट शेप का यहाँ पर ये आप लोगों को इसका पत्ता देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर नेशनल अगर बात करें, यहाँ पर जो देखते हैं ट्रेडिशनल जो मेडिसिन है उसके बेर पर बात करें तो वेरियस डिसऑर्डर के लिए इस पर्टिकुलर औषधि का यूज किया जाता है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है इसको एंटीऑक्सीडेंट के तरीके से देखती है, तो बॉडी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। एक तरीके से फ्री रेडिकल्स जो होते हैं एक तरीके से ये हेल्प करता है वन ऑफ फाइट करने के लिए फ्री रेडिकल्स के साथ में, तो एक तरीके से डिजीज को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, तो काफी ज्यादा बेनिफिशियल इसको माना जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से यहां पर अगर बात करें बॉडी में से टॉक्सिक को निकालने में, ब्लड को प्योर करने का भी काम करता है, कई सारे यूरिनरी यानी कि एक तरीके से टॉयलेट से रिलेटेड जो इन्फेक्शन रहते हैं उसको ठीक करता है, और लीवर को भी ठीक करने का काम करता है। यानी कि दुनिया भर के फायदे इसके देखने को यहां पर मिलते हैं, अब तक ये मानते थे, ठीक है। अभी यहां पर यह बोला गया कि ये बेसिकली लीवर को डैमेज करेगा, ठीक है, तो लीवर का जो डैमेज है उसके साथ में लिंक इसका पाया गया है। अब ये चीजें जो हैं कहीं ना कहीं लोगों को जो अब तक यूज कर रहे थे, फायदा उठा रहे थे, तो उनके लिए जागरूकता फैलाने के लिए भी इसको यूज किया जा सकता है। तो थोड़ी सी बातें देखिए, इसीलिए बोला जाता है कि कोई भी चीजें अगर आप लोगों को यूज करनी है ना आज के टाइम पर, कम से कम बिना डॉक्टर के कंसल्ट के साथ में उसको कोई सी भी चीज को यूज नहीं करें, उसको नुकसान देखने को मिल सकता है, ठीक है। या फिर उसके बारे में अगर यूज भी करना है कोई चीज आप लोगों को, तो उसके बारे में अच्छे से पढ़ लीजिए। जितना आप लोग ठोक पीट लेते ना किसी चीज को कि हाँ सब जगह से वीडियो देख ली, किसी डॉक्टर की वीडियो देख ली, कोई डॉक्टर उसके बारे में बता रहा है, एक इमरजेंसी नहीं होती, इमरजेंसी के लिए यूज करना है किसी चीज को, तो उस तरीके से होना चाहिए। पर हाँ आनन फानन में जिसके बारे में कुछ पता नहीं है, बस हाँ किसी ने बोला और वो कर लिया, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, सेहत को नुकसान पहुंच सकता है, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट न्यूज जो काफी ज्यादा यहां पर देखने को मिल रही है, ये बेसिकली है डेल्टा वेरिएंट के बारे में। तो डेल्टा वेरिएंट जो है वो काफी लार्ज स्केल पर कई सारी कंट्री में देखने को मिल रहा है। अभी तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भी बोला गया कि लगभग 100 से ज्यादा कंट्री में अब ये फैल चुका है, ठीक है। अलग अलग वेरिएंट आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो रिसेंटली अभी यहां पर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहां पर यह भी बोला गया कि इसके अंदर अलग से वेरिएंट निकल के आ रहे हैं, यानी कि डेल्टा तो खुद का है ही, उसके अलग अलग डेल्टा के वेरिएंट निकल के आ रहे हैं। यानी कि एक तरीके से जैसे ये हो गए एक बाप, ठीक है, इसके हो गए दो बच्चे, अब बच्चों के भी बच्चे हो रहे हैं, ठीक है। तो उस तरीके से आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो यानी कहने का मतलब है कि परिवार में से कई सारे और बच्चे निकल कर आ रहे हैं, और बच्चे भी खतरनाक लेवल के हैं। बच्चों के स्टार्टिंग से उनके हाथ में जो है तेजाब की बोतल दे रखी है कि जो मिले उसके ऊपर फेंक देना, यानी कि एक तरीके से किसी को भी ये एक नुकसान पहुंचा सकता है काफी लार्ज स्केल पर। तो यहां पर ये रिसेंटली अभी बेसिकली इसको देखा जाए तो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट की कैटेगरी में इसको रखा गया है। मतलब इसका यह कि जो कि वॉच करने लायक है, कि फोकस देने वाला लायक है। एक तो वेरिएंट ऑफ कंसर्न होता है। वेरिएंट ऑफ कंसर्न क्या होता है? वेरिएंट ऑफ कंसर्न वो होता है जब लगता है कि इससे बीमारी बहुत ज्यादा बढ़ रही है और इससे लोगों की जान भी जा रही है, ठीक है। वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है कि इसके ऊपर फोकस देना पड़ेगा कि हो सकता है आगे चल के हरामी बच्चा बन जाए, ठीक है। इसको पहले ही पकड़ के रखो, पीठ पीट पाट के पीठ छेद के इसको ठीक रखो सीधा करके, पता चला ये आगे चल के बच्चा जो है बदतमीज बन जाए। देखिए कम से कम 10वीं तक का बच्चे के ऊपर ना एक अच्छा खासा कंट्रोल होना चाहिए, 12वीं तक भी आप लोग कंट्रोल कर सकते हो।
पर लेकिन 12वीं के बाद में बच्चों को जो है उनको अपने खुद के डिसीजन लेने दो, फिर उसके बाद में फोर्स मत करो। उसके बाद में उनका माइंड जो है एक हद तक कहीं ना कहीं डेवलप हो चुका होता है, उसके बाद में उनको पीटाई मत करो, उसके बाद में उनसे बैठ के डिस्कस करो चीजों को, समझो उनको और समझाओ चीजों को, क्या सही है और क्या गलत है, उनकी भी राय जानो, उनको रेस्पॉन्सिबिलिटी दिलाओ कि हाँ आप जो है बड़े हो चुके हैं और आप लोगों को चीजें जो है वो थोड़ा इस तरीके से लेकर चलनी चाहिए। तो वो चीजें हैं। तो डेल्टा वेरिएंट जो है बेसिकली यहां पर, इसी के साथ में यहां पर ये लैम्डा वेरिएंट के बारे में बात की जा रही है। ये डिटेक्ट किए गए 25 कंट्री के अंदर से और ट्रांसमिशन भी काफी ज्यादा देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू अगर ओरिजिनल के साथ में कंपेयर करते हैं। देखा नहीं, नए नए जो बच्चे पैदा होते हैं आज की डेट में आप लोगों ने देखा होगा, वो जैसे माँ बाप है उनसे काफी ज्यादा एडवांस निकलते हैं। स्टार्टिंग से ही उनको बेसिकली जाकर बैठ गए दुनिया भर के गेम खेलते हैं, जो माँ बाप को पता भी नहीं है कोई ऐसा गेम भी होता है। फोन में पता नहीं कहां कहां जाकर कौन कौन सा ऑप्शन ढूंढ डालेंगे। हम लोग क्या रहता है नॉर्मली इस तरीके से आज के डेट में देखो, हम लोग भी चीजों को इफेक्टिवली यूटिलाइज कर रहे हैं, ठीक है, एज कंपेयर टू हमारे माँ बाप के कंपेयर में अगर देखिए। अब हमसे आगे जो जनरेशन आएगी वो हमसे ज्यादा एडवांस आप लोगों को देखने को मिलेगी, क्योंकि हमको ये चीजें अब मिली हैं आकर, हमारे माँ बाप को अब बुढ़ापे में मिली है, हमको अब थोड़ा जवानी में मिली है। अब हमारे जो आगे चल के जो बच्चे होंगे उनको स्टार्टिंग में ये चीजें मिल जाएंगी, तो इसकी वजह से जो नई जनरेशन आती है वो और ज्यादा एडवांस आप लोगों को नजर आती है। तो यहां से यूज क्या है और मिसयूज क्या है उसमें डिफरेंस करना मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें देखने को फिर मिलने लगती हैं। अभी जो डोमिनेंट है ये वेरिएंट आप लोगों को पेरू और कई सारी साउथ अमेरिका की जो कंट्री है उसके अंदर आप लोगों को यहां पर ये देखने को मिल जाएगा। बाकी ये मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, इसके बारे में देख लीजिएगा, ये स्क्रीन आप लोग याद रखिएगा, ये मैं आप लोगों को पहले भी दिखा चुका हूं, तो याद रख लेना। यहां पर बेसिकली अल्फा हो गया, बीटा हो गया, गामा हो गया, डेल्टा हो गया, इस तरीके से इनके नाम है। कौन कौन से कंट्री के कम से कम आप लोग याद रखिएगा। इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया का यहां पर कप्पा हो गया और इसी के साथ में यहां पर डेल्टा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो अपनी कंट्री कम से कम याद रख लेना। बाकी ये जो स्लाइड है इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लेना, ये WHO की वेबसाइट से ही है यहां पर जब इसके नाम देने स्टार्ट किए गए। तो कोई भी कंफ्यूजन अगर माइंड में रहेगा तो फिर दिक्कत रहेगी, तो इसलिए माइंड में कोई भी कंफ्यूजन लेकर आप लोग को नहीं चलना है, ठीक है। आगे चलते हैं, छोटी सी न्यूज है, ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, पर हाँ हिस्ट्री में उठाकर देखेंगे तो इस पर्सनैलिटी का नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक तो होता है किंग, एक होता है किंग मेकर, यानी कि राजा बनाने वाला। तो ये किंग मेकर बोला जाता था इनको, ये यहां पर कामराज साहब को। अभी रिसेंटली इनका बर्थडे था, उसकी वजह से न्यूज में थे। तो यहां पर जो बेसिकली पूरा इनको जो नॉर्मली इनका नाम था तो के कामराज, ठीक है। तो कुमार स्वामी एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं यहां पर कुमार स्वामी कामराज इनका नाम था। 1903 से लेकर 1975 तक यहां पर ये रहे, तो इनका नाम आप लोग याद रख सकते हैं। अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा यहां पर एक तरीके से ट्रिब्यूट पे किया गया इनको। यहां पर अगर बात करें, ये सर्व किए चीफ मिनिस्टर मद्रास के, तमिलनाडु के, जो कि आजकल में तमिलनाडु बोलते हैं, पहले मद्रास बोलते थे, 1954 से लेकर 1963, तो अच्छे खासे टाइम पर रहे, ठीक है। फाउंडिंग प्रेसिडेंट भी थे अगर बात करें इंडियन नेशनल कांग्रेस के, जो कि ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों को देखने को मिलती है। वाइडली एक्नॉलेज किया गया इनको किंग मेकर, उन्हें कहते हैं कि जिसको ये कह देंगे वही बनेगा राजा, तो उस तरीके की इनकी कुछ पोजीशन बन गई थी, ठीक है। खासकर अगर बात करें बाद में आगे चलकर इनको भारत रत्न भी दिया गया पोस्टुमसली, यानी कि एक तरीके से इनकी डेथ के बाद में 1976 में। तो कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है, हल्का फुल्का सा याद रखना है, कई बार पर्सनैलिटी न्यूज में होती है तो आप लोगों से क्वेश्चन बन जाते हैं।
आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जो News है ये काफी इंपॉर्टेंट News आप लोगों को देखने को मिलेगी। बेसिकली जो बात की जा रही है ड्राफ्ट ड्रोन रूल के बारे में बात की जा रही है। तो हमारी कंट्री में जो ड्रोन यूज किए जा रहे हैं उसके लिए एक ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है ताकि आगे चलकर उसको एक्ट बनाया जा सके, ठीक है। तो एक ओवरव्यू आप लोगों को बता देता हूं, क्योंकि अभी यहां पर ये एक ड्राफ्ट है, फिर ये बिल आगे चलकर इसका एक्ट बनेगा, तो तब तक आप लोगों को थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। तो हल्का सा एक बार इसके बारे में जान लेते हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन जो है उसके द्वारा यहां पर यह काम किया जाता है। अलग अलग मिनिस्ट्री अलग अलग प्रोजेक्ट लेकर आती है, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन का प्रोजेक्ट है। तो इसके तहत आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहां पर ड्राफ्ट ड्रोन रूल है 2021, वो आप लोगों के सामने यहां पर एक तरीके से ट्रस्ट कर सकते हैं, सेल्फ सर्टिफिकेशन और इसी के साथ में नॉन इंट्रूसिव, यानी कि एक तरीके से घुसपैठ के तरीके से यूज नहीं करना है। पता चला कोई पर्टिकुलर पर्सन जो है वो ड्रोन आया और ड्रोन ले जाकर उसने वहां पर किसी की निगरानी कर रहा है कि यहां पर ये इंसान कहां जा रहा है, कहां रहा है, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आप लोग उसको अपने एक तरीके से कमर्शियल पर्पज के लिए यूज कर सकते हो, पर लेकिन ऐसे नहीं कि किसी घुसपैठ के तरीके से पता चला वहां पर लाकर कहीं बॉम्ब गिरा दिया, कहीं पर इलीगल तरीके के हथियार आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो वो नहीं होना चाहिए यहां पर, ठीक है। तो ये जो रिप्लेस करने वाला है, ये रिप्लेस करने वाला है यहां पर बेसिकली अनमैन्ड एयरक्राफ्ट सिस्टम जो हमारी कंट्री में रूल फॉलो किए जा रहे हैं मार्च 2021 के, तो उनको ये आगे चलकर लेकर चलेगा। तो ये बात करें, पहले आप लोगों को बात करें तो इसको अनमैन्ड एयरक्राफ्ट सिस्टम क्यों बोला जा रहा है। नॉर्मली तो मैं इसको यहां पर अभी वो बोल रहा हूं कि हाँ यार ये तो वो है, क्या कहते हैं, बेसिकली ड्रोन, ठीक है। फिर अनमैन्ड एयर व्हीकल किस लिए बोला जा रहा है, क्योंकि देखिए ये जो आप लोगों को देखने को मिलेगा इसके अंदर कोई पर्टिकुलर पर्सन नहीं रहता है, इसको रिमोट से चलाया जाता है, तो इसीलिए इसको अनमैन्ड एयर व्हीकल के नाम से जानते हैं। आज की डेट में कई तरीके के आप लोगों को इस डिफरेंट तरीके के आप लोगों को यहाँ पर ये ड्रोन देखने को मिलेंगे, जिनको अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जैसे कि नैनो ड्रोन बोल दिया जाता है। नैनो का मतलब होता है कि जो 250 ग्राम से छोटा या फिर इससे कम साइज का रहता है। अगर माइक्रो के बारे में बात करें तो माइक्रो रहता है 250 से 2 किलो के बीच में रहता है। स्मॉल के बारे में बात करें तो 2 से लेकर 25 किलो के बीच में रहता है, ठीक है। आगे मीडियम के बारे में बात करें तो 25 से लेकर ये 150 किलो के बीच में रहता है। और लार्ज के बारे में बात करें तो जो यहां पर 150 किलोग्राम से ऊपर हो, यानी कि छोटा एक हेलीकॉप्टर तक भी यहां पर आप लोगों को ड्रोन की फॉर्म में देखने को मिल सकता है। ये इस तरीके से यहां पर अनमैन्ड बोला जाता है क्योंकि इसके अंदर इंसानों का यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसको याद रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि News में आ रखा है, और खासकर अगर बात करें एम यह है कि डिजिटली कैसे हम लोग चीजों को क्रिएट कर सकते हैं। एक स्काई प्लेटफॉर्म यहां पर डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म तैयार किया जा रहा है जो कि बिजनेस फ्रेंडली रहेगा और सिंगल विंडो ऑनलाइन जो प्रोक्योरमेंट का जो वेरियस अप्रूवल मिलेंगे। देखिए मान लीजिए कोई आज के डेट में ड्रोन लेकर आ गया, जैसे दुनिया भर के यूट्यूबर आप लोगों ने देखा होगा आज के डेट में शॉर्ट लेते हैं तो ड्रोन यूज करते हैं काफी लार्ज स्केल पर। तो इस तरीके से एक कैसे उसको आगे लेकर चलना है, हमारी कंट्री में क्या हम लोग ड्रोन की एक बड़ी इंडस्ट्री डेवलप कर सकते हैं ताकि और ज्यादा तरीके से आगे चलकर टेक्नोलॉजी में हम लोग एक टेक्नोलॉजी फ्रेंडली अपनी कंट्री बनाएं। तो अबोलिश किया जा रहा है कई सारे अप्रूवल जो पहले लिए जाते थे, सर्टिफिकेशन ऑफ यहां पर बेसिकली कंफर्मेशन लिया जाता था वो नहीं लेने की जरूरत है। Certification of maintenance, import clearance आप लोग बाहर से नहीं मंगा पाते थे, ड्रोन अब मंगा पाएंगे।
एक्सेप्टेंस के बारे में बात की जा रही है, जो एग्जिस्टिंग ड्रोन है उनके बारे में जो चेंज आ रहे हैं। अगर बात करें ऑपरेटर परमिट के बारे में बात की जाती थी, authorisation of research and development अगर करना है तो उसके बारे में बात की जाती थी। कोई स्टूडेंट अगर रिमोट जो पायलट लाइसेंस लेना चाहता है तो उसके लिए अप्रूवल, तो बहुत सारे ऐसे अप्रूवल के बारे में बात की जाती थी। यानी कि एक तरीके से अब ये चीजें देखने को नहीं मिलेगी। तो यहां पर फी भी रिड्यूस की जा रही है ताकि कोई अगर बेसिकली लेना चाहते हैं तो नॉमिनल फी पर ही यहां पर अलाउ किया जाएगा। कोई भी अगर देखने को मिले यहां पर जो साइज को लेकर बातें की जाती थी पहले कि ये छोटा है ये बड़ा है, इसके लिए अलग अलग चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो साइज से उसका लिंक जो है वो हटा दिया गया है। तो ऐसा क्यों किया जा रहा है? देखिए इसके करने के कई सारे फायदे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट तो आप लोगों को यही देखने को मिलेगा, हमारे देश में हम लोग ड्रोन को बना पाएंगे, हमारे देश में हम लोग ड्रोन को बेच पाएंगे, हमारी कंट्री जो है ड्रोन मेकिंग अगर हब बन जाती है तो दूसरे देश को हम लोग सप्लाई कर पाएंगे। तो बहुत सारे ऐसे फायदे आप लोगों को ड्रोन के देखने को मिलेंगे। तो एक तरीके से काफी बड़ा फायदा रहेगा। पर लेकिन अलग अलग जोन है, जैसे कि ग्रीन हो गया, येलो हो गया, रेड हो गया जोन। अब मान लीजिए कोई पर्टिकुलर जोन ऐसा है जहां पर हमारा मिलिट्री वाला एरिया है, तो रेड जोन की कैटेगरी में आएगा, वहां पर ड्रोन स्टार्ट नहीं करेंगे। कोई ऐसा एरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा जहां पर आज की डेट में मान लीजिए हमारी जो फ्लाइट उड़ाई जाती है, यानी कि एक तरीके से एयरपोर्ट के आसपास में है, तो उसको देखना पड़ेगा कैसे टैकल करना है। तो इस तरीके से कुछ एरिया यहां पर रखे गए हैं कि आप लोगों को लेकर चलना है। अभी बात करें NPNT यानी कि no permission no take off, यानी कि कुछ ऐसे एरिया होते हैं जहां पर आप लोगों को ये जो एरिया है यहां पर परमिशन लेनी पड़ेगी, बिना परमिशन के कोई टेक ऑफ आप लोग नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यहां पर यह कि इनके लिए आप लोगों को फोकस देना पड़ेगा। इसी के साथ में फ्लाइट परमिशन डिजिटली भी आप लोग बेसिकली ले सकते हैं, मैनेज करना पड़ेगा अनमैन्ड एयरक्राफ्ट ऑपरेटेड। अगर ट्रैफिक इफिशियंसी के बारे में बात करें तो रिड्यूस करेगा इंपोर्ट। अभी यहां पर जो बेसिकली जो एयरपोर्ट है ना उसके आसपास में कहीं पर भी पहले 45 किलोमीटर का एरिया था, अभी इसको यहां पर 12 किलोमीटर करने की बात की जा रही है। नो परमिशन के बारे में बात करें तो रिक्वायर्ड रहेगी जो बेसिकली उसके चलते, तो यहां पर 40 फीट तक की ग्रीन जोन के अंदर 200 फीट तक का यहां पर बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा। दूसरे एरिया में 8 से लेकर 12 किलोमीटर तक आप लोगों को देखने को मिलेगा एयरपोर्ट के एरिया में परमिट किया जा रहा है जो, ठीक है। तो यानी कि अलग अलग एरिया जो सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ से कुछ ऐसे एरिया हैं तो वहां पर कुछ प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हर जगह आप लोग जाकर इसको ड्रोन को लेकर घुस जाओगे। कोई भी अगर बात करें नो पायलट लाइसेंस की जरूरत होगी, आप लोग भी ड्रोन को खरीद कर चला सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप लोगों को लाइसेंस लेना पड़ेगा जैसे कि पायलट बनने के लिए लेना पड़ता है। तो micro drone for non commercial use के लिए अगर यूज कर रहा है, नैनो ड्रोन यूज कर रहा है, या फिर रिसर्च एंड ऑर्गेनाइजेशन कर रही है रिसर्च एंड डेवलप के लिए, कोई यहां पर आप लोगों को किसी भी तरीके के लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है ड्रोन पर। अगर कोई फॉरेन कंट्री भी आकर हमारी कंट्री के अंदर जो रजिस्टर हो चुकी है वो यहां पर ऑपरेट कर रही है, यानी कि बाहर की कंट्री है पर रजिस्टर हो चुकी है इंडिया के अंदर, तो वो भी आराम से यहां पर इसमें काम कर सकती है। जो कवरेज दिया जा रहा है यहां पर, यहां 300 किलोग्राम से लेकर 500 किलोग्राम तक आप लोग यहां पर ड्रोन टैक्सी में यूज कर सकते हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा ड्रोन को यूज करने की बात की गई कोविड-19 की दवाइयों को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए भी, तो कई सारे ऐसे फायदे देखने को मिलते हैं यहां पर। कार्गो सामान को ले जाने लाने के लिए अमेजन वगैरह डिलीवरी के लिए यूज कर रहा है ड्रोन कई जगह पर, तो बिजनेस फ्रेंडली रेगुलेशन भी यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी के साथ में सेफ्टी काफी ज्यादा जरूरी है।
किस तरीके से आप लोग इसको रियल टाइम ट्रैक कर पा रहे हैं, ठीक है, जियो फेंसिंग कर पा रहे हैं। फेंसिंग क्या होता है, जैसे ऐसे मेड़ने लगा देते हैं जब बॉर्डर होते हैं तो उसको कैसे आप लोग टैकल कर सकते हैं, तो ये भी मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। इसी के साथ में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि फ्यूचर में या फिर नेक्स्ट 6 मंथ के अंदर टाइम जो है प्रोवाइड करेगा एक कंप्लायंस की किस तरीके से हम लोग को इनको लेकर चलना है। तो कहने का मतलब यह है कि देखिए बिजनेस के तरीके से डेवलप की जा रही है, बिजनेस बढ़े, ठीक है, सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखा जा रहा है, सिक्योरिटी में कोई हनन ना हो। अपनी कंट्री में अगर टेक्नोलॉजी बढ़ेगी तो दूसरी कंट्री से खरीद कर नहीं लाना पड़ेगा, तो ये अपनी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंसी बढ़ रही है। आत्मनिर्भर भारत का प्रोग्राम चल रहा है, तो कई सारे एरिया में कई सारे फायदे आप लोग को देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये इसके बारे में बातें की जा रही है, तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल माइंड में क्लैरिटी रहेगी तो चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड भी करोगे और इंप्लीमेंट भी करोगे, ठीक है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन थी, पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आगे जो चलेंगे यहां पर ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर आ रही है। ये बेसिकली है स्टेट से निकल के केरला से। तो केरला राज्य के अंदर आप लोगों को लेकर चलता हूं, तभी आप लोग कई सारी चीजें जान पाएंगे। पहले आप लोग केरला को एक बार मैप में निहार लीजिए। केरला आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा साउथ इंडिया के अंदर। ऊपर कर्नाटका टच कर रहा है, यहां पर ये तमिलनाडु टच कर रहा है, ठीक है। तो इसके बीच में यहां पर आप लोगों को केरला देखने को मिलेगा। तो अगर साउथ इंडिया के इस राज्य के बारे में बात करें तो काफी ज्यादा न्यूज में बेसिकली किसकी वजह से, ये यहाँ पर एक पर्टिकुलर लेक, ठीक है, ये यहाँ पर जो लेक है इसका नाम है यहाँ पर वेम्बनाद लेक। तो वेम्बनाद लेक जो है यहाँ पर आप लोगों को जो देखने को मिल रही है, ये लेक जो है काफी ज्यादा अभी रिसेंटली न्यूज में आई है, क्योंकि इस पर्टिकुलर एरिया में वैक्सीनेशन ड्राइव के बारे में बात की जा रही है। अगर वेम्बनाद लेक के बारे में आप लोग बात करते हैं तो वेंगनाद जो लेक है यहाँ पर ये, तो यहाँ पर अभी आप लोगों को लार्जेस्ट लेक केरला के लेक बोल सकते हैं, और इंडिया के अंदर सबसे लंबी, यानी कि लंबी वाले में बात करें ना, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसको यहाँ पर बेसिकली कई नाम से पुकारा जाता है। यहाँ पर इसको वेमनाद कयाल, इसी के साथ में वेमनाद कोल, इसी के साथ में पुन्नामाड़ा लेक, ठीक है, इसी के साथ में कोच्चि लेक के नाम से भी इसको जानते हैं। कई सारे नाम है इसके अलग अलग एरिया में, ठीक है। इसी के साथ में यहां पर जो इंपॉर्टेंट है, ये जो लेक है इतनी बड़ी है तो कई सारी रिवर आकर मिलेंगी। जी हां, तो मीनाचिल रिवर आप लोगों को देखने को मिलेगी, अचना कोविल आप लोगों को देखने को मिलेगी, पाम्पा आप लोगों को देखने को मिलेगी और मानीमला आप लोगों को देखने को मिलेगी। यानी कि ये रिवर जो है ये सोर्स ऑफ वाटर है जहां से इसमें पानी आता है, जिसकी वजह से ये जो बेसिकली लेक है वो खेलती कूदती रहती है, ठीक है। यानी कि पानी जो है यहां से निकल कर आता है, जिसकी वजह से खेलती कूदती रहती है। सेपरेट रहेगी यहां पर अरेबियन सी से, अगर बात की जाए तो सेपरेट रहती है अरेबियन सी से बाई एक नैरो जो आप लोग यहां पर देखने को मिलेगा बैरियर आइलैंड, ठीक है। पॉपुलरली जो है यहां पर इसको बेसिकली यहां पर बैक वाटर स्टेट है केरला के अंदर एक तरीके से बोल सकते हैं, यानी कि अलग रहेगी यहां पर, ये एक अलग ही लेक आप लोगों को देखने को मिलती है। ऐसा नहीं कि अरेबियन सी में जाकर मिल रही है, क्योंकि अगर केरला को आप लोग मैप में देखना चाहेंगे तो केरला जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा यहां पर, कहां है ये अरेबियन सी वाली साइड में, ठीक है। इधर है यहां पर बे ऑफ बंगाल वाली साइड में तमिलनाडु। तो इस तरीके से आप लोगों के माइंड में अगर मैप क्लियर रहता है तो बहुत सारी चीजें तो यार आप लोग वैसे ही समझ जाते हैं। तो मैप को लेकर बहुत ज्यादा जागरूक रहना है, कोई भी कंफ्यूजन माइंड में नहीं होना चाहिए, ठीक है।
कुछ इंपॉर्टेंट बातें यहां पर आप लोगों ने नेहरू ट्रॉफी बोट के बारे में सुना होगा कई बार, अगर पुराने क्वेश्चन पेपर उठा के देखे होंगे तो यहां से क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये जो जिसको स्नेक बोट रेस भी बोलते हैं, इसको केरला के अंदर नाम याद रखिएगा, इसको यहां पर वल्लम कली के नाम से जानते हैं, VALLAM, तो वल्लम कली के नाम से जानते हैं। अगस्त के महीने में यहां पर वेम्बनाद लेक के ऊपर आप लोगों को ये रेस देखने को मिलती है केरला के अंदर, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है यहां पर ये, और इसको नेहरू ट्रॉफी के नाम से भी आप लोग जानते हैं, नेहरू ट्रॉफी बोट रेस बोलते हैं इसको। 2002 में यहां पर ये वेटलैंड रामसर कन्वेंशन के अंदर इसको इंक्लूड किया गया। रामसर कन्वेंशन आप लोगों को पता ही है, ये बेसिकली ईरान के अंदर है। ईरान के अंदर यहां पर रामसर कन्वेंशन आप लोगों को देखने को मिलता है। ईरान की सिटी है जहां पर इसको बोला गया वेटलैंड को यहां पर आप लोगों को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। तो 1971 में यहां पर बेसिकली साइन किया गया और इंप्लीमेंट किया गया इसको 1975 के अंदर में, ठीक है। तो ये कन्वेंशन याद रखिएगा कहां पर है, ये ईरान के अंदर है Ramsar convention. Second largest Ramsar site है यहां पर ये। सेकंड लार्जेस्ट कैसे, क्योंकि सुंदरवन है वेस्ट बंगाल के अंदर, तो वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। सुंदरवन एक तरीका डेल्टा है बेसिकली, तो ये आप लोगों को काफी इंपॉर्टेंट है। सुंदरी ट्री के नाम पर सुंदरवन डेल्टा का नाम पड़ गया, ठीक है। तो वेमनाद जो वेटलैंड है यहां पर, ये नेशनल वेटलैंड कंजर्वेशन प्लान के तहत भी इसको यहां पर बेसिकली देखा जाता है। इसी के साथ में कुमारकोम बर्ड सेंचुरी भी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगी इस पर्टिकुलर लेक के पास में। तो इस तरीके से अगर कोई पर्टिकुलर एरिया न्यूज में होता है तो ऐसे आप लोगों से क्वेश्चन बन जाएंगे बीच बीच में से। तो अगर रटना नहीं आप लोगों को समझना है तो चीजें आप लोग लंबे समय तक याद रख पाओगे। आगे बात करते हैं यहां पर इकोनॉमी के बारे में। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है टेक्सटाइल सेक्टर से रिलेटेड, यानी कि जो हमारा कपड़ा उद्योग है उसके बारे में बात करें। इंटरेस्टिंग भी बात बताऊं आप लोगों को यहां पर कपड़ा उद्योग के बारे में। कपड़ा उद्योग जो है आज की डेट में अगर आप लोग अपने देश के बारे में बात करें तो एग्रीकल्चर के बाद में सेकंड लार्जेस्ट इंप्लॉयमेंट जनरेट करता है कपड़ा उद्योग। एग्रीकल्चर में सबसे ज्यादा लोग हैं हमारे देश में, दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा कपड़ा उद्योग में हमारे देश में लोग लगे हुए हैं। समझिए आप लोग कितना बड़ा सेक्टर है हमारे देश के अंदर। टेक्सटाइल और गारमेंट्स जो इंडस्ट्री यहां पर ये लेबर इंटेंसिव, यानी कि लेबर काफी ज्यादा यहां पर यूज होती है। लगभग 45 मिलियन लोगों को ये रोजगार प्रोवाइड कराते हैं। समझ रहे हैं आप लोग, 45 मिलियन लोग, ठीक है। 45 मिलियन का मतलब क्या हो गया, 450 करोड़ लोग आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेंगे, सॉरी 450 लाख लोग देखने को मिलेंगे। लगभग 4 करोड़ के करीब आप लोग 4.5 करोड़ लोग यहां पर बोल सकते हैं। तो इतने सारे लोग यहां पर आप लोगों को काम करते हुए नजर आएंगे। सेकंड ओनली, यानी कि एग्रीकल्चर में सबसे ज्यादा लोग लगते हैं, उसके बाद में दूसरा सबसे बड़ा अगर कोई इंप्लॉयमेंट जनरेट करने वाला सेक्टर है तो वो है यहां पर ये वाला सेक्टर। तो इंपॉर्टेंट इस तरीके से स्टेटमेंट भी देकर आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक ट्रिकी स्टेटमेंट की हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा इंप्लॉयमेंट जनरेट किया जाता है एग्रीकल्चर के द्वारा, दूसरे नंबर पर जो जनरेट किया जाता है वो टेक्सटाइल के द्वारा। तो कौन सी स्टेटमेंट सही है, ए या फिर बी या फिर दोनों या फिर कोई से भी नहीं, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन बन जाएगा। स्टोर हाउस और जो कैरियर है यहाँ पर ट्रेडिशनल जो सिल्क हेरिटेज और कल्चर से रिलेटेड, तो काफी इंपॉर्टेंट है हमारी कंट्री में, काफी पुराने ओल्डेस्ट इंडस्ट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी ये पर्टिकुलर इंडिया के अंदर में। इवन अगर आप लोगों को याद हो गांधी जी जो चाहे चरखा यूज किया करते थे काटने के लिए, तो इससे अपने खुद के कपड़े बनाए जा सकते हैं, तो इनके द्वारा वो काफी लार्ज स्केल पर चीजें हैं यूज की गई, ठीक है। तो यानी कि गांधी जी के द्वारा नींव रखी गई हमारी कंट्री में, जिसकी वजह से टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है इतनी ज्यादा फल फूल रही है हमारे देश में। तो कहीं ना कहीं हिस्ट्री भी साथ में कनेक्ट रहती है ना जब किसी चीज के साथ में, तो वो चीज जो है वो एक अलग एक अलग नेचर में बढ़ती हुई आप लोगों को नजर आएगी, एक अलग ही उसका दायरा हो जाता है, ठीक है। इसी के साथ में कपड़े कहां कहां से बनाए जाते हैं, ये तो कपास से हो गए, कपास से काट कर बना लिए। सेरिकल्चर आप लोगों को देखने को मिलती है, सिल्क से भी बनाए जाते हैं कपड़े, ठीक है, काफी लार्ज स्केल पर, खासकर आज की डेट में तो आप लोगों को देखने को मिलेगा। सिल्क के मामले में अगर बात करें तो चाइना के बाद में इंडिया जो है वो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सिल्क का, इसीलिए कपड़ा उद्योग जो है हमारे कंट्री में काफी लार्ज स्केल पर आप लोगों को काम बढ़ता हुआ यहां पर नजर आएगा, काम करता हुआ नजर आएगा। सिक्स्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हमारी कंट्री में अगर टेक्सटाइल के बारे में आप लोग बात करें, टेक्निकल टेक्सटाइल सिक्स्थ आप लोगों को ग्लोबल शेयर देखने को मिलेगा, यानी कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जो टेक्सटाइल प्रोड्यूस करते हैं तो 6% आप लोगों को ग्लोबल शेयर इंडिया का देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे बात करें, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कॉटन और जूट के, यानी कि जो कॉटन होता है ना, जो बेसिकली कपास बोलते हैं, और जूट जो होता है इसको सन बोला जाता है हमारे साइड में, आप लोग क्या बोलते हैं बताइएगा, तो उससे निकाला जाता है। अब तो खैर बंद हो गई यहाँ पर लोकल एरिया में काफी चीजें। पहले तालाब में इसको बेसिकली दबाया जाता था, जब ये गल जाता था तब निकाल के उसको फिर बेसिकली ना रस्सी बनाई जाती थी। एक्चुअली मेरे दादाजी ये काम किया करते थे, ठीक है, तो तब से मुझे याद है, मुझे वो चीजें अभी भी यहाँ पर कि हाँ उसको लाते थे खेतों में से काट के, फिर उसको तालाब में डालते थे कुछ दिनों के लिए, फिर वो जब गल जाता था उसको निकाला करते थे हाथों से, फिर उसको सुखाया करते थे, फिर उसको बेसिकली उसकी जो नहीं जो रस्सियां बनाई जाती थी तो दादाजी बनाया करते थे, ठीक है। जैसे खेतों में गन्ने के लिए यूज किया जाता है उस रस्सी को, यानी गन्ने को बांधने के लिए, जब आप लोग जब गन्ने को ले जाते हैं बांधकर उसको मील के अंदर या कहीं पर, ठीक है, तो वो यूज करते हैं। या फिर जैसे घर में छोटे जैसे जानवर है उनके जो जेबड़े वगैरह बनाए जाते हैं वो उस तरीके से वो सारी चीजें तो उनके लिए यूज किया जाता था इसको, ठीक है। अभी तो खैर ये चीजें सारी बनी बनाई आने लगी है, सब चीजें प्लास्टिक की यूज करने लगे हैं, वो अलग बात है। तो बास्ट ये काफी ज्यादा हमारी कंट्री में देखने को मिलता था। और अंग्रेजों के टाइम पर भी सबसे बड़ी जो बात हमारी कंट्री में देखने को मिली थी वो ये थी, जब बांग्लादेश अलग हो गया तो बांग्लादेश में काफी लार्ज स्केल पर जो जूट उगाया जाता था, पर लेकिन इंडस्ट्री मैक्सिमम इंडिया की साइड में थी। तो जब डिवाइड हो गया तो इंडस्ट्री तो हमारी साइड में आ गई और जो जूट का रॉ मटेरियल है वो बांग्लादेश की साइड में चला गया, तो इसकी वजह से भी कई सारी दिक्कतें देखने को मिली, ठीक है। कंट्रीब्यूशन के बारे में बात करें 2.3% इंडिया का जो जीडीपी है वो यहां से निकल कर आता है, 7% इंडस्ट्रियल आउटपुट, 12% एक्सपोर्ट हम लोग यहां से निकाल कर लेकर आते हैं, और लगभग 21% टोटल इंप्लॉयमेंट जो देश के अंदर जनरेट होता है तो 21% आप लोगों को यहां से देखने को मिलेगा, यानी कि 1/5 हमारी देश की जो जनता है वो इसी एरिया में काम कर रही है। तो ये एक इंपॉर्टेंट आप लोग इसकी समझ सकते हैं इंपॉर्टेंस यहां से। चैलेंज भी है कई सारे, सबसे पहले तो ये हाईली फ्रेगमेंटेड देखने को मिलेगा, यानी कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर काफी लार्ज स्केल पर है, कोई कहीं घर पे बैठा हुआ काम कर रहा है, कोई कहीं, ऐसा नहीं कि प्रॉपर एक इंडस्ट्री के तरीके से हम लोग इसको लेकर चल रहे हैं। आउटडेटेड टेक्नोलॉजी यूज की जा रही है, आज के में गांधी जी के चरखे लिए बैठे हैं यहां पर इस तरीके से, यानी कि अपडेटेड टेक्नोलॉजी के साथ में नहीं जी रहे हैं। आप लोगों को देखने को मिलेगा कई बार हमारे कपड़े कोई खरीदता भी नहीं है, क्योंकि मार्केट की कंपटीशन आती है यहां पर शानदार तरीके से जब डेवलप किया जाता है दूसरी कंट्री के द्वारा, हमारी कंट्री के जो क्वालिटी है वो उनको बेसिकली कई बार भाती नहीं है, तो ये दिक्कत देखने को मिलेगी। टैक्स स्ट्रक्चर हमारी कंट्री में काफी टफ है, जो कि हमारी कंट्री के खुद के सेक्टर को सप्रेस करने का काम करता है, जिसकी वजह से भी यहां पर ये न्यूज में आ जाता है। तो जीएसटी के अंदर बात करेंगे तो आप लोग यहां पर गुड्स और सर्विस टैक्स जो है वो इसको और ज्यादा महंगा बना देता है, तो महंगा बना दे तो कंपटीशन में नहीं रहेगी, और कंपटीशन में नहीं रहेगी तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसके चलते ये भी हम लोग को थोड़ा सा नुकसान पहुंचाता है इंटरनेशनल लेवल पर, हमारे प्राइस बढ़ जाते हैं टैक्स लगने के बाद में, ठीक है।
अगर बात करें यहां पर लेबर वेज के बारे में, वर्कर सैलरी के बारे में, तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा इसकी वजह से कई बार चीजें बढ़ती भी हैं, ठीक है, लोगों को अच्छी खासी सैलरी मिल जाती है, लेकिन दिक्कत ये देखने को मिलता है कि कई बार यहां पर जो बेसिकली इन्वेस्टमेंट है फॉरेन डायरेक्ट वो नहीं यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एफडीआई जो है यहां पर ये ओनली 3.41 बिलियन है अप्रैल 2000 से लेके अप्रैल 19 2000 दिसंबर तक का, यानी कि 20 सालों में यहां पर ओनली मोटे मोटे तौर पर 3.41 बिलियन ही इसके अंदर लोगों के द्वारा इन्वेस्ट किए गए हैं। तो इससे आप लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी कंट्री में ये सेक्टर जो है बाहर की जो इन्वेस्टमेंट के लिए ये सेक्टर जो है वो अप टू the mark नहीं है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर इसको सपोर्ट करना काफी ज्यादा जरूरी है। मेजर जो इनिशिएटिव है जैसे Ahmedabad technology upgradation fund scheme आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। इसी के साथ में पावर टैक्स इंडिया देखने को मिलेगा, शिल्प समग्र बेसिकली स्कीम देखने को मिलेगी, जूट आई केयर निकलकर सामने आता है, नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन जो कि हमारी कंट्री में जो टारगेट रखा हुआ है कि आने वाले टाइम में हम लोग काफी लार्ज स्केल पर इस फील्ड में काम करेंगे और अपनी जो डोमेस्टिक मार्केट है उसको काफी लेकर ले जाएंगे, 40 बिलियन से उसको 50 बिलियन तक 2024 तक का टारगेट है, ठीक है। तो ये नेशनल टेक्सटाइल जो बेसिकली हमारी कंट्री का मिशन है उसके बारे में बात की जा रही है। तो इस तरीके से कई सारी आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो नेशनल टेक्नोलॉजी टेक्सटाइल, ठीक है। तो कहने का मतलब यह कि काम कर रहे हैं पर लेकिन रिक्वायरमेंट और ज्यादा की है और मेहनत करने की जरूरत है। आप लोग ही क्या रहे हैं इसके बारे में आप लोग बताएगा। आगे चलते हैं इंटरनेशनल न्यूज के बारे में बात की जा रही है। यहां पर ये बेसिकली एक क्वीन है जिसका नाम है कैटविन। तो कैटविन जो क्वीन है यहां पर ये जॉर्जिया की क्वीन है, ठीक है। तो इसके जो बेसिकली अवशेष थे हमारे देश में थे यहाँ पर गोवा के अंदर में, तो वो अवशेष जो है हमारी कंट्री के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो है वो लेकर जॉर्जिया पहुंचे और उनके जो मिनिस्टर हैं बेसिकली उनको सौंपे गए। तो इंडिया और जॉर्जिया के रिलेशन में यहाँ पर काफी अच्छे लेवल पर आप लोगों को बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। जॉर्जिया जो है आप लोगों से पूछे कि यहाँ पर किसके बीच में आप लोगों को देखने को मिलेगी, एक साइड में है कैस्पियन सी और एक साइड में है ब्लैक सी। इसके बीच में जॉर्जिया जो है वो एक सैंडविच के तरीके से आप लोगों को यहाँ पर नजर आ जाएगा, ठीक है। इधर आप लोग देखिए तो अर्मीनिया हो गया, अजरबैजान हो गया, इधर तुर्की हो गया, ठीक है। यहां पर आप लोगों को तुर्कमेनिस्तान देखने को मिलेगा, ऊपर रसिया हो गया, इधर यूक्रेन हो गया, कजाकिस्तान हो गया, सीरिया, इराक, ईरान, ठीक है। इधर अगर आप लोग जाएंगे तो ये आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा ये बेसिकली अफगानिस्तान और ये पाकिस्तान और फिर अपनी कंट्री आ जाएगी इधर, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर जो जॉर्जिया है ये अभी रिसेंटली न्यूज में आ गया है क्योंकि अभी ये विजिट जो की गई external affair minister S Jaishankar साहब के द्वारा, तो जॉर्जिया को काफी एक तरीके से गिफ्ट के तरीके से हमारी ये विजिट अभी देखने को मिल रही है। तो जॉर्जिया स्ट्रेटेजिकली काफी इंपॉर्टेंट लोकेशन मैंने भी आप लोगों को दिखाई। तो ईस्टर्न यूरोप और वेस्टर्न एशिया के बीच में आप लोगों को इंटरसेक्शन देखने को मिलेगा। क्वीन कैटविन जो है यहाँ पर ये बेसिकली जिसके बारे में हम लोगों ने बात की, ठीक है, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी जो खाकेती जो किंगडम है यहाँ पर जॉर्जिया के, तो वहां से बेसिकली ये बिलोंग करती थी। इसी के साथ में बिलीव किया जाता है कि यहाँ पर इनको बेसिकली बिलीव किया जाता है कि उनको मारा गया 1624 के अंदर में, ठीक है। तो जो कि ईरान के अंदर बेसिकली आज की डेट में बात करें, ठीक है, तो आज की डेट में not covering to the Islam, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए पुराने टाइम में क्या लड़ाई हो रही है, क्या चल रहा है, तो कुछ भी कहीं से भी आप लोग बेसिकली देख सकते हैं। आज के टाइम में देखिएगा कि हाँ रिलेशन कैसे बढ़ा सकते हैं किसी कंट्री के साथ में, तो वो फोकस रहता है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को यहाँ पर जो इनके रिमेन्स हैं वो क्वीन कैटविन के बेसिकली यहाँ पर कैटविन के ये मिले आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा 2005 में, ठीक है।
जब यहाँ पर बेसिकली गोवा की चर्च के अंदर से अब इनको यहाँ पर पहुंचाया गया, ठीक है। तो हिस्टोरिकल विजिट के तरीके से इसको देखा गया, तो जॉर्जिया के जो लोग हैं वो भी काफी ज्यादा खुश हुए इस चीज को लेकर। दो यहाँ पर ये जो पार्ट था बेसिकली चर्च गोवा के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी पार्ट है। टर्म बेसिकली यहाँ पर यह कि आने वाले टाइम में हम लोग यहाँ पर काफी इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आएंगे जॉर्जिया के अंदर भी, और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए जॉर्जिया एक काफी इंपॉर्टेंट कंट्री है। जॉर्जिया जो है वो अप्लाई कर चुका है यूरोपियन यूनियन का मेंबर बनने के लिए, तो अगर बन जाता है कल को तो हमारे लिए गेटवे बन जाएगा यूरोपियन यूनियन के अंदर घुसने का with the help of Georgia. तो टोटल 28 मेंबर हो जाएंगे, जो कि 27 हो चुके हैं यूनाइटेड किंगडम के बाहर निकलने से। तो इस तरीके से आप लोग जॉर्जिया को देख सकते हैं, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट कंट्री है अपने पॉइंट ऑफ से अगर थोड़ा सा इसको देखकर चलोगे तो, ठीक है। तो ये था आज का नन्ना सा मुन्ना सा प्यारा सा डिस्कशन। एक मिनट में देख लेते हैं क्या क्या डिस्कस किया और वॉइस कैसी लग रही है वो यार आप लोग एक बार जरूर बताइएगा, ठीक है। तो बाकी के फंक्शन इसके कैसे हैं मैं देखूंगा थोड़ा सा, और जब पूरे डिटेल में समझ में आ जाएंगे तो फिर आप लोगों से बता करूंगा। अभी फिलहाल मैं इस पहली बार इससे जो वीडियो आप लोगों के सामने रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ हम लोगों ने देखी है इंपॉर्टेंट बात कि आप लोगों को टाइम मिले तो किसी को जरूर पढ़ाइए। इसी के साथ में शॉर्ट न्यूज में हम लोगों ने कई सारी चीजें देखी। सेक्शन 66A के बारे में बात करें, जो यहाँ पर वाराणसी के अंदर कई सारे प्रोजेक्ट किए गए उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। प्रसाद स्कीम के बारे में जाना थोड़ा, कामराज प्लान, वो सारी चीजें देखी। रुद्राक्ष के बारे में एक पर्टिकुलर कन्वेंशन किसके द्वारा हेल्प की गई है, कोरोना वायरस उसके वेरिएंट वगैरह उनके बारे में जाना, ठीक है। गलोय के बारे में आप लोगों को जानने को मिला जो न्यूज में है। इंटरनेशनल न्यूज में हम लोगों ने रानी कैटविन के बारे में जाना बेसिकली, ठीक है। कैटविन जॉर्जिया की है, तो थोड़ा सा मैप भी आप लोग याद रखिएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पर ड्रोन ड्राफ्ट रूल के बारे में कई सारी चीजें समझी, कहाँ कहाँ पर क्या क्या चीजें हैं, कैसे कैसे हमारी कंट्री में देखने को मिलता है। वेम्बनाद लेक के बारे में आप लोग काफी कुछ जानने को मिला, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। टेक्सटाइल सेक्टर के बारे में क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया जाए तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो आप लोगों को पता चलेगा कि कितने सारे लोगों को हम लोग यहाँ पर जॉब प्रोवाइड करा पा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन बन जाते हैं। अब ये क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को जिनका आंसर देना है, आप लोगों के सामने क्वेश्चन है, इनको अच्छे से अटेम्प्ट कीजिए, इनके आंसर आप लोग एक एक कर कर यहाँ पर दीजिए, ठीक है। और फिर इसके बाद में आप लोगों का रिवीजन भी कराऊंगा थोड़ा, क्योंकि मंडे का जो डिस्कशन होता है उसमें हम लोग सैटरडे का रिवीजन करते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा। और संडे वाला जो लेक्चर था वो आप लोग का संडे में 11 बजे अपलोड किया था, तो उसको भी आप लोग देख लेना जिस जिसने नहीं देखा है। कौन सी मिनिस्ट्री है जिसके द्वारा यहाँ पर सेक्शन 66 है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का यूज करने से मना किया है, कौन सा केस है जिसके चलते इसको यहाँ पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया गया था। अगर प्रसाद स्कीम की फुल फॉर्म पूछो तो क्या होगी, कौन सी मिनिस्ट्री की ये स्कीम है। वाराणसी में यहाँ पर अभी इंटरनेशनल कॉपरेशन कन्वेंशन सेंटर का नाम क्या रखा गया और कौन सी कंट्री ने हेल्प की है। रानी कैटविन जो है वो किस कंट्री से बिलोंग करती है। लेक का नाम बताइए, लार्जेस्ट केरला के अंदर, लॉन्गेस्ट इंडिया के अंदर, और इसका कौन सी बोट रेस यहाँ पर होती है इसका नाम बताइए इस लेक के ऊपर, ठीक है। हमारी country second largest silk producer है किसके बाद में, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। तो ये वो क्वेश्चन है जो डायरेक्ट पूछ ले जाते हैं। अब थोड़ा सा रिविजन कर लेते हैं, ठीक है। बात की जा रही है यहाँ पर अगर बच्चे का जो सर है वो बढ़ता चला जाता है, ठीक है, उसके बारे में बात की जा रही है। यहाँ पर इस बीमारी को किस नाम से आप लोग पुकारते हैं। उर्दू के जो पोएट थे जिनका यहाँ पर एक उर्दू के जो एक पर्टिकुलर जर्नलिस्ट है उनके द्वारा उर्दू पोएट और राइटर जेम्स ऑफ डेक्कन के बारे में किताब लिखी गई है, ठीक है। किसके द्वारा ये किताब लिखी गई है ये बताना है। फिफ्थ सुल्तान कुतुब शाही जो डायनेस्टी है उसके जिनके द्वारा हैदराबाद को फाउंड किया गया, तो यहाँ पर क्या नाम था ये आप लोगों को बताना है इस पर्टिकुलर किंग का। अगर रूपी यानी कि करेंसी के ऊपर जो बेसिकली लैंग्वेज लिखी हो, कितनी लैंग्वेज लिखी है, उर्दू भी उनमें से एक लैंग्वेज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर बात करें आगे, यहाँ पर बेसिकली ये बात की जा रही है एक पर्टिकुलर लाइन के बारे में स्पेस के अंदर कि वहां तक जाएंगे तो ही स्पेस ये विजिट आप लोगों की मानी जाएगी, और किस ट्रीटी के तहत हम लोग स्पेस जो ट्रीटी है उसको हम लोग मानते हैं ये आप लोगों को बताना है। मैत्री एक अभी इंडिया और बांग्लादेश के बीच में एक प्रोजेक्ट है, यहाँ पर ये डैम बोल सकते हैं बेसिकली। यहाँ पर अभी देखने को मिला कौन सी रिवर के ऊपर यहाँ पर ये, जिसके बारे में बात करें। अगर बात करें वल्चर एक्शन प्लान कब से कब तक है, गिद्ध जिनको बोलते हैं, धरती पे से जो गंदगी को साफ करने का काम करते हैं। अकॉर्डिंग टू रिसेंट स्टडी के बारे में बात करें तो बात की जा रही है कि कार्बन एमिशन जो बेसिकली कार्बन डाइऑक्साइड जो एमिशन है, ठीक है, वो अभी यहां पर ये बोला जा रहा है कि वो एमिट नहीं कर रहा है, उसको बेसिकली एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है, एमिट करने लगा है, ठीक है। तो कार्बन ये है काफी ज्यादा न्यूज में आ गया इसकी वजह से, ठीक है, तो पता होना चाहिए। तो माइक्रोसिफेल ये बेसिकली बीमारी का नाम है यहाँ पर ये, जो कि यहाँ पर जीका वायरस की वजह से होती है, मच्छर के काटने की वजह से सर जो है छोटा हो जाता है। बाकी उर्दू के जो यहाँ पर नाम है इसका किताब का ये है उर्दू पोएट एंड राइटर, तो जेम्स ऑफ डेक्कन, तो यहाँ पर श्री जेएस जो इफ्तिखार साहब है उनके द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट बात करें मोहम्मद कुली कुतुब शाही, इनका नाम याद रखिएगा, इनके द्वारा हैदराबाद जो है फाउंड किया गया था। उर्दू जो है 15 लैंग्वेज में से एक है जो कि करेंसी के अंदर आप लोगों को देखने को मिलती है। इसी के साथ में कर्मन लाइन के बारे में याद रखिएगा, ये स्पेस के अंदर है जो कि 100 किलोमीटर है पृथ्वी से। जो 1967 की ट्रीटी आउटर स्पेस की, उसके बेस पर यहां पर यह बोला जाता है कि आराम से आप लोग स्पेस को एंजॉय कर सकते हो, पर ऐसा नहीं कि वहां पर जाकर लड़ाई करोगे। मैत्री जो प्रोजेक्ट है ये बेसिकली पासुर रिवर है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, तो उसके नाम पर यह प्रोजेक्ट का नाम रखा गया है। रिवर इंडिया और बांग्लादेश के बीच में नहीं है, प्रोजेक्ट इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, ठीक है। वल्चर एक्शन प्लान है 2020 से लेकर 2025 तक का इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में याद रखिएगा। और अमेजन फॉरेस्ट के बारे में यहां पर बात की जा रही है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन कर रहा है, ना कि एब्जॉर्ब कर रहा है। तो काफी डिटेल में मैंने आप लोगों से इसके बारे में भी डिस्कस किया था, ठीक है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। मैं आशा करता हूं आप लोगों ने इसको एंजॉय किया। अगर एंजॉय किया है तो रियलिटी में आप लोग बताइए कैसा लगा ये लेक्चर, और माइक की आवाज में कोई चेंज लगा है या फिर नहीं लगा है, ये आप लोग जरूर बताइएगा, ठीक है, ताकि उसी तरीके की चीजों को आगे लेकर चला जा सके। बाकी फीडबैक जरूर देना लेक्चर के बारे में, कैसा लेक्चर लगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं, अपना ध्यान रखिए, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।